BCCI ने बुदवार को आइलेंड के खिलाव खेले जाने वाली आगामी T20 सीरीज के लिए टीम इंडिया का एलान कर दिया है टीम के स्टार और राउंडर खेलाडी हार्दिक पांडिया को अब टीम की कप्तान ही सौपी गई है तो महीं टीम का उपकतान भुवनेश्वर कुमार को बनाये गया है इस टीम में कई IPL के स्टार खेलाडियों की भी वापसी हुई है भारते टीम इस दौरे पर दो T20 मैच खेलेगी ये मुकाबले 26 और 28 जून को खेले जाएंगे राउल तरिपाथी को टीम में पहली बार मौका दिया गया है साथ ही विकेट कीपर बलेबास संजू सैमसन की भी टीम इंडिया में वापसी हो रही है दक्षन अपरिका के खेली जा रही T20 सीरीज में केहल राउल के चोटिल हो जाने के बाद रिशब पंद को टीम की कमान मिली टीम का उक कप्तान हर्दिक पांडिया को बनाए गया हर्दिक पांडिया ने हाल ही में IPL में अपनी टीम गुजराट टाइटन्स की अगवाई करते होए IPL का खिताब टीम को जिताया ऐसे में इस बार टीम इंडिया की कमान उनको सौपी गई है इस सीरीज के लिए सीनियर खिलाडियों को अराम दिया गया है साथ ही भारत के आयलन्ड दौरे पर VVS लक्षमन टीम इंडिया के मुख्य कोच होंगे इसके साथ ही नैशनल प्रिकेट अकादमी के कोच सितांशु कोटक, साही राज बहुतुले और मुनीश बाली भी सेयोगी स्टाफ का हिस्सा होंगे वही मुख्य कोच, राहूल ड्राविड और टीम के कई अन्य सीनियर से योगी सदर्शों के साथ इस सब्ता के अंत में टिम इंडिया इंग्लिन के लिए रवाना हो जाएगी फिलाल इस अबडेट में इतना ही, अगर आप कोई वीडियो पुसंद आया तो आप इसे ज़रूर लाइक कीजेगा, वीडियो को ज़ाज़ादा शेर कीजेगा, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजेगा और कमेंच में आप अपनी राए हम तक ज़रूर को चाहेगा